Dear students, welcome to great smashers आज की इस वीडियो में explain करने जा रहा हूँ why there is a need of IPv6 protocol guys maximum जगह पे आपने IPv4 के बारे में पढ़ा होगा चाहे आप competitive exam की बात कर लो college university exam की बात कर लो वहाँ पे अभी भी IPv4 protocol के बारे में ही पूछा जाता है maximum लेकिन अभी जो है IPv6 protocol जो है वो बहुत जादा popular हो चुका है और आपको इसके बारे में पूरी detail में पता होना बहुत ही जूरी है although IPv6 के header के बारे में already मैंने video बनाई हुई है कि उसका header के अंदर कौन-कौन सी fields है क्या purpose है उन field का लेकिन कई पर क्या होता है na competitive exam में या कई पर interviews वगेरा में भी आपसे पूछ लेते हैं कि यह IPv6 की need क्या है जब already IPv4 बहुत अच्छा चल रहा है तो what is the need of IPv6 क्या ऐसे reasons हैं कि हमें IPv6 पे shift होना पड़ रहा है तो वो आपको मैं इस video में सारे के सारे point clear करना चाह रहा हूँ तो guys फड़ा बट से video को like करते हैं चैनल को subscribe करें अगर एक तक आपने नहीं करों अगर कर भी दिये तो और devices से subscribe करवा सकते हो subscribers बहुत रूरी है चलिए start करते हैं सबसे पहला point यह है कि IPv6 को हम क्या बोलते हैं IPNG protocol भी बोल देते हैं IPing protocol जो है वो दो versions है तो IPv6 latest version है next generation भी इसको बोल देते हैं क्योंकि इसको जो बनाया है ना इसका जो purpose वो इस तरीके से बनाया है कि कम से कम 50-60 साल तक आपको इससे next version की जूरतना पड़े आप easily इसके उपर जो है वो काम कर सको और actually हो क्या रहा है ना अभी तक हम लोग क्या कर रहे थे कि अपने जैसे laptop है mobile है इनको हम internet से connect करने की कोशिश कर रहे थे मलब इनको हम connect कर रहे थे लेकिन जब से IoT का concept आया है internet of things का concept आया है तो वो कहता है कि जो हमारे घर के regular devices है AC है washing machine है fridge है कुछ भी मलब आप laptop और mobile phone को smart homes आपने सुना होगा smart watches आपने सुना तो यह सारे internet के थूँ जो है वो connected है तो यार इतने devices अगर connect हो रहे हैं तो obviously मेरको इतने high number of IP addresses भी चाहिए ठीक है न क्योंकि अगर IP address मिलेगा तभी वो internet से connect होंगे तो इसलिए सबसे पहला reason यही है कि why we are shifting to IPv6 why we are preferring IPv6 because there is a limitation in IPv4 addresses तो IPv4 के अंदर जो addresses थे उसमें आपने सुना होगा कि 32 bit का address होता है तो 32 bit के address का मतलब है कि आप 2 raise to power 32 IP addresses generate कर सकते हो और 2 raise to power 32 देख लो यह value होती है बलब तकरीमन 4.3 billion values आप कह सकते हो तो यह value ना अभी तक के लिए तो ठीक था, sufficient था लेकिन जब से हम यह IoT का concept आ रहा है तब से जो है मिर पास यह value क्या हो गई, कम हो गई चोटी होगी और उसमें आपने यह भी सुना होगा कि actually classful जब addressing थी तो उसमें class D, class E को बहुत ही अलग-लग purposes के लिए उन्होंने reserve किया हुए था although class less addressing के थुरू या network address translation जो net का concept था उसके थुरू भी हमने काफी addresses generate कर लिए, still हमारा purpose जो है वो solve हो रहा था लेकिन जब से IoT का concept आया इतने devices आ गया है तो इसलिए मेरे पास वहाँ पे number of IP addresses जो कहा थे वो limited थे तो इसलिए हम लोग जो है वो अब use कर रहे है IPv6 क्योंकि आप देख लो जी इसके अंदर ये तो value को भी judge करना बहुत ही मुश्किल है quintillions में value है इतनी बड़ी value है इतने number of addresses आप generate कर सकते हो तो आने वाले 50-60 साल तक आप कह सकते हो कि यार ये number जो है वो sufficient है तो ये सबसे पहला सबसे बड़ा reason आप ये कह सकते हो अकेला ये reason नहीं है और भी वहाँ सारे है जैसे real time data transmission जब भी हम real time data transmission की बात करते हैं आप उसमें live streaming की बात कर लो audio video को transmit करना है हमें तुरंत immediate मलब sender ने बेजा receiver के पास उसी time पहुचना चाहिए जैसे live stream करते हैं जैसे आप match वगरा देखते हो cricket matches की बात करें तो ऐसा नहीं है कि उसने ball डाली और आपको 10 minute के बात दिखेगा नहीं आपको live stream में ठीक है थोड़ा बो delay हो सकता है बट still वो चीज जो है वो बिल्कुल match करनी चाहिए तो IPv4 में हमारे पास ऐसे कोई ऐसे आप कह सकते हैं कोई field नहीं थी या कोई ऐसा support system नहीं था कि जो इसको support करें लेकिन IPv6 में real time data transmission के लिए हमारे पास क्या है support system है तो इसलिए ये भी एक advantage होगी then authentication authentication की है अगर हम बात करें authentication का मनलब क्या है कि message जो है वो authenticated होना चाहिए मनलब मैंने आपको message बेजा आपके पास वो message received हुआ तो आपको confirmed होना चाहिए कि भया वो message मैंने ही बेजा था मतलब वो message मेरे थूँ ही आया था कोई और वरुन सर बनके message नहीं भेज़ना तो इस चीज के लिए हमें उस message को authenticate उसका जो जैसे hashing वगएर हम use करते message digest निकालके और फिर match करते कि अगर वो hash value match कर गई तो okay है मतलब ये सारा concept जो है वो authentication के अंदर आता है और वो support करता है मतलब IPv6 इसको support करता है then ऐसी encryption वाला concept आ गया पहले क्या था कि जो application layer है जो user है user कहता है कि मेरे को encryption चाहिए तो application layer के protocol क्या करते थे data को encrypt करके भेजते थे network layer में कोई ऐसा system नहीं था IPv4 के अंदर encryption वाला कोई system नहीं था कि आप plain text को cipher text में convert करो लेकिन IPv6 में क्या है कि application layer अगर मतलब उपर वाली layer अगर data को encrypt करके भेज रही है तो अच्छी बात है अगर वो नहीं भी भेज रही तो network layer पे भी हमें जो है वो ये चीज enable हो चुकी है मतलब IPv6 जो है वो भी message को क्या कर सकता है encrypt कर सकता है तो security भी यहां पे मिल रही है जो कि आज के time पे बहुत ही जादा major crucial आप कह सकते point है क्योंकि इतने devices connect हो रहे हैं इतने लोग सारे e-commerce पे आ रहे हैं तो obviously security भी major concern है तो ये भी एक बड़ा advantage है इसका then fast processing at the routers मतलब हुआ क्या कि IPv4 में बहुत सारी fields ऐसी थी मतलब उसका अगर आप header देखो न तो 20 से लेके 60 byte तक variable header था मतलब बहुत सारी fields judge करनी पड़ती थी calculate करनी पड़ती थी router पे चाहे आपको ये check करना कि header की length कितनी है वो भी आपको calculate करनी पड़ती थी उसके लावा check sum बहुत सारी value सी लेकिन यहाँ पे क्या किया IPv6 में जो base header है वो 40 byte का fix कर दिया मतलब कुछ चीजें जो है वो वहाँ से हटा दी ताकि extra processing ना हो तो router जो है वो extra time ना लगाए वो फटा-फट से process कर सके ठीक है और दो बाकी की चीजे extension header में डाल दी लेकिन base header उन्होंने fix कर दिया तो इस वज़या से light होने की वज़या से आप कहा सकते हो या कुछ चीजें हटाने की वज़या से आप कहा सकते हो कि routers जो है IPv6 के packet को बहुत जल्दी process कर सकते हैं तो इसी लिए fast processing में होगी तो ये भी हमारे पास advantage है तो अगर आपको ये points में से कोई मलब in case आपको कहीं भी पूछ ले कि IPv6 की advantage क्या है IPv6, IPv4 से अलग क्यों है क्या उसके benefit है तो ये सारे points mention कर देना इस से ज्यादा आपको कोई नहीं पूछेगा Thank you